Haryana के नूंह डिस्ट्रिक्ट में जो कम्युनल क्लैशेस शुरू हुए 31 जुलाई को, जब यात्रा में पथराव हुआ, गोलियां चली, गाड़ियां जला दी गई लोगों की, दो होमगार्ड्स की जान चली गई, ये कम्युनल क्लैशेस बढ़ते हुए अब दिल्ली एनसीआर में गुड़गांव तक पहुंच चुके हैं। मंगलवार की रात को गुड़गांव में सेक्टर 70 में कुछ घर और झोपड़ियां जला दी गई। लेकिन इन सारे कम्युनल क्लैशेस की कुछ वजहें हैं, जिसमें से एक कारण है मोनू मानेसर, विवादित व्यक्ति मोनू मानेसर। कौन है मोनू मानेसर, जिसकी वजह से बताया जा रहा है कि ये पूरा कम्युनल क्लैश बिल्डअप हुआ। दरअसल मोनू मानेसर Haryana के मानेसर का रहने वाला एक शख्स है जो खुद को gau-rakshak बताता है। गौ रक्षा यानी कि गायों को जो लोग स्लॉटर हाउस में ले जाते हैं वहां से उनकी रक्षा करने का जिम्मा लेता है मोनू मानेसर, ऐसा बताया जाता है। इसका असली नाम मोहित यादव है, अट्ठाईस साल का ये व्यक्ति है, Haryana के मानेसर से आता है। अब क्यों विवाद छिड़ा हुआ है इस इंसान को लेकर और क्यों एक नया कम्युनल क्लैश बिल्ड हो गया इस व्यक्ति की वजह से? दरअसल फरवरी 2023 में राजस्थान के भरतपुर में मोनू मानेसर के ऊपर आरोप लगा दो मुस्लिम युवक जुनैद और नासिर को अगवा करके उनकी हत्या करने का, उनको जलाकर मार देने का, क्योंकि वो दोनों गौ तस्करी में शामिल थे, यानी कि गायों को रक्षा करने के लिए मोनू मानेसर ने उन दोनों को अगवा किया और उसके बाद उनकी हत्या कर दी। आरोप ये अभी तक लगे हुए हैं मोनू मानेसर के ऊपर, जिसके बाद राजस्थान पुलिस मोनू मानेसर को ढूंढ रही है। अब जब 31 जुलाई को नूंह में यात्रा शुरू की जानी थी, ये यात्रा हर साल होती है, मोनू मानेसर ने यात्रा शुरू होने से एक दिन पहले, कुछ घंटों पहले एक वीडियो अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल पर डाला, जिसमें उसने कहा कि मैं भी इस यात्रा में शामिल होऊंगा, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल के अलग अलग लोग आए यात्रा में और इसमें भाग लें।
सभी भाइयों को बड़ी खुशी के साथ बताया जा रहा है, इकतीस सात दो हजार तेईस दिन सोमवार को mewat ब्रजमंडल यात्रा है। सभी भाई बढ़ चढ़कर हिस्सा ले और बढ़ चढ़कर mewat के सभी मंदिरों में जाएं। हम खुद यात्रा में शामिल रहेंगे और हमारी पूरी टीम यात्रा में शामिल रहेगी।
उसके बाद हालांकि पुलिस ये बता रही है कि मोनू मानेसर उस यात्रा में नहीं आया, जबकि राजस्थान पुलिस के भी कुछ जवान नूंह डिस्ट्रिक्ट में मौजूद थे उस दिन यात्रा पे, क्योंकि मोनू मानेसर को गिरफ्तार करने की कोशिश है राजस्थान पुलिस की, अभी भी जारी है कि मोनू मानेसर को गिरफ्तार किया जाए और इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाई जाए। अब communal violence यहाँ तक पहुँच चुका है, गरीब लोगों की झोपड़ियाँ और उनके मकान जलाए जा रहे हैं। जो मेरे पीछे आप धुआं निकलते हुए देख रहे हैं, ऐसा ही एक गरीब व्यक्ति यहाँ के रहने वाले थे जिनसे हमने बात करने की कोशिश करी, लेकिन वो लोग बात नहीं करना चाह रहे हैं। और ख़ास तौर पर जिसकी ये झोंपड़ी थी, जिसकी कबाड़ी की दुकान थी, वो तो यहाँ से छोड़कर भाग ही गए हैं अपनी जान बचाने के लिए। अभी तक चवालीस एफ I R दर्ज कराई जा चुकी है Haryana पुलिस के मुताबिक, 80 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, लेकिन अभी भी ये communal violence जो है इसकी चिंगारी पूरी तरीके से बुझी नहीं है। इनफैक्ट दिल्ली में भी कुछ जगह पे प्रोटेस्ट चल रहा है। कल बादशाहपुर में, गुड़गांव में देखने को मिला, sector 70 में देखने को मिला। अब ये देखना होगा कितना जल्दी इस वायलेंस को कंट्रोल कर पाती है Haryana पुलिस और दोषियों को सज़ा होती है। कैमरा पर्सन मदन लाल के साथ Harshit Sharma, Mojo story.
It's great to see you here. Thank you for watching our work. If you haven't subscribed yet, don't forget to click the bell icon and subscribe to Mojo Story and support independent, robust journalism.